दोस्तों, घर के टेरेस से इसी तरह से ताज़े ताज़े रसीले और बहुत ही फ्रेश फ्रेश फ्रूट्स मिले तो बात ही क्या है। तो चलिए फ्रूट की इस सीरीज में मैं आप लोगों को एक और नया फ्रूट के बारे में बताती हूँ और वो है स्ट्रॉबेरी। देखिए दोस्तों, स्ट्रॉबेरी जो होता है, जब भी आप नर्सरी जाएंगे तो एक छोटे से पॉली बैग में मिलेगा और इसकी कीमत मात्र थर्टी से फोर्टी रुपीज़ होती है। थर्टी से फोर्टी रुपीज़ होती है। उसे लेकर आप घर आएंगे और घर ला करके आपको कम से कम दस से बारह इंच के पॉट में इसे रिपोर्ट कर देना है। तो आज इसकी से मैं सारी जानकारी दूंगी कि इसके लिए मिट्टी कैसी लगानी है और इसमें कितने कौन कौन से खाद डालने हैं, कब इन्हें लगाना है और कितना खाद डालना है, कब रिपोर्ट करना है, क्योंकि इसके एक प्लांट से कई सारे प्लांट बनते हैं, ये रनर्स निकालता है तो उसके बाद इसमें बहुत अच्छी फ्रूटिंग होती है। तो देखिए दोस्तों, मैं जब लेकर के आई थी तो मैं इसे अप्रैल में लेकर आई थी, हालांकि मुझे लेट हो गया था क्योंकि इसे लगाने का समय है सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। हार्डली आप दिसंबर तक इसे लगा दीजिए क्योंकि इसकी फ्रूटिंग का जो टाइम होता है वो विंटर होता है, मतलब नवंबर दिसंबर से ये फलना शुरू होता है और अप्रैल एंड होते होते ये ख़त्म हो जाता है। कभी-कभी मई में बारिश हो जाती है तो इसे अनुकूल मौसम मिलता है तो उस समय भी इसमें फ्रूटिंग होती है और कई बार जून में भी होती है। लेकिन मई और जून के जो फ्रूट होते हैं वो बहुत अच्छे नहीं होते हैं, उसमें मीठापन नहीं होता है। इवन कि अप्रैल के बाद जो फ्रूट शुरू हो जाते हैं, मिड अप्रैल के बाद या अप्रैल फर्स्ट वीक के बाद जो इसमें फ्रूट आते हैं वो फ्रूट बहुत ज़्यादा मीठे भी नहीं होते हैं और उनकी साइज भी बहुत बड़ी नहीं होती है। यानी कि मार्च तक में इसकी फ्रूटिंग अच्छी होती है। तो इसे ज़रूरी है कि अभी हमें इसे लगा लेना है। यदि आप नर्सरी से लाना चाहते हैं तो नर्सरी से आप जा कर के ले आएँ, थर्टी या फोर्टी रुपीज़ में आपको मिल जाएगा, क्योंकि मैं इसे फोर्टी रुपीज़ में लेकर आई थी और आज से पाँच साल पहले भी मैं इसे फोर्टी रुपीज़ में ही लेकर आई थी, तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी है। यदि आप इसे रिपोर्ट करना चाहते हैं, यदि आपके पास पहले से इसके प्लांट हैं तो इसमें बहुत सारे रनर्स निकले होते हैं, क्योंकि जब इसकी फ्रूटिंग खत्म होती है तो फ्रूटिंग खत्म होने के बाद पौधा जो है वो अपने रनर निकालना शुरू करता है, यानी कि बेबी प्लांट। और बेबी प्लांट जब वो निकालता है तो उसमें धीरे धीरे जड़ें भी आने लगती है, तो उसी से हम दूसरा प्लांट बना सकते हैं। मतलब एक प्लांट यदि हम फोर्टी रुपीज़ में लाते हैं तो नेक्स्ट ईयर उससे हम दस प्लांट बना सकते हैं। तो है ही ये सौदे जो सौदा है सो फ़ायदे का सौदा है। तो यदि आपके पास है तो आप नर्सरी नहीं जाएं, आप इसी तरह से रनर्स निकले होते हैं और रनर्स में ऐसे ही छोटे-छोटे से जड़ बने होते हैं, तो आपको इनके रनर्स को काट करके और दूसरे प्लांट में रिपोर्ट कर देना है। इसके लिए कितने, कितना बड़ा प्लांट होना चाहिए, प्लांटर होना चाहिए, तो मिनिमम ये तो वैसे तो पाँच इंच के पॉट में भी हो जाता है, हैंगिंग बास्केट में भी हो जाता है, लेकिन वो थोड़ा सा चौड़ा होना चाहिए। यदि आप हैंगिंग बास्केट में लगा रहे हैं तो वो पाँच इंच का होता है, तो उसमें आप आराम से एक पौधा लगा दीजिए। यदि आप पाँच से बड़ा इंच का पॉट दे रहे हैं, दस इंच का पॉट दे रहे हैं, तो आप उसमें दो ज़रूर लगा सकते हैं, दो से तीन आप लगा सकते हैं, बशर्ते कि जो प्लांटर का मुंह है वो थोड़ा चौड़ा हो, क्योंकि ये चौड़ाई में बहुत तेज़ी से फैलते हैं और इनकी जड़ें भी बहुत ज़्यादा होती है। नर्सरी से यदि आप लाए हैं इसे छोटे से पॉट में, जो कि तीन से चार इंच के पॉट होते हैं, और पौधा काफ़ी हेल्दी है, तब भी आपको उसे रिपोर्ट करना है, क्योंकि रिपोर्ट नहीं करेंगे तो एक बार फ्रूटिंग होने के बाद वो फ्रूटिंग रोक देगा, क्योंकि नीचे उसकी जड़ें बाउंड हो जाएगी।
अब देखिए मेरा ये प्लांटर, ये जो प्लांट है वो एक साल पुराना हो चुका है, तो इसमें बहुत सारे बेबी प्लांट निकल गए हैं, रनर्स निकल गए हैं और कुछ तो रनर्स ऐसे हैं जिन्हें जो वहीं पर मिट्टी में जम गए और वहीं पर वो अपने ग्रोथ लेना शुरू कर दिए हैं। लेकिन जो अभी भी रनर्स से लगे हुए हैं उन्हें मैं यहाँ से कट करके अलग करूँगी और अलग प्लांटर में लगाऊंगी। तो अब बात आती है कि इसकी मिट्टी कैसी होनी चाहिए। तो बाकी सारे जो फ्रूटिंग प्लांट होते हैं या बाकी सारे जितने भी प्लांट होते हैं उनकी मिट्टी की तरह इसकी मिट्टी भी वेल ड्रेन होनी चाहिए और न्यूट्रिएंट रिच होनी चाहिए, क्योंकि ये फ्रूटिंग प्लांट है। यदि हम इसमें अच्छे से न्यूट्रिएंट नहीं डालेंगे तो इनकी फ्रूटिंग जो है वो बहुत अच्छी नहीं होगी, क्योंकि इन्हें पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन है ना, मैग्नीशियम, ये सारी चीज़ें चाहिए। तो हमें ऐसे पोटेश इसमें खाद डालना है जिसमें कि भरपूर मात्रा में एनपीके हो, साथ साथ आयरन और नाइट्रोजन भी हो। तो इसकी मिट्टी में हम काउ डंग कंपोस्ट डाल सकते हैं और साथ ही साथ वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें फंगस बहुत तेज़ी से लगता है। इसके जो क्राउन होते हैं, देखिए दोस्तों यहाँ से जो नई नई पत्तियाँ निकल रही हैं उसे क्राउन कहते हैं। तो यदि वो मिट्टी में दब जाएगी तो तुरंत उसमें फंगस लग जाएगा और फंगस लगने के बाद पौधा जो है वो सड़ जाएगा, गल जाएगा। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम कोई पौधा लगाएं तो उसके क्राउन को हमें मिट्टी के ऊपर रखना है और बहुत ज़्यादा नीचे तक नहीं दबाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर प्लांटर एक लिया है दस इंच का, इसकी मिट्टी मैंने तैयार कर दी है वेल ड्रेन सॉइल, जिसमें मैंने गार्डन सॉइल के साथ साथ इसमें थोड़ा सा कोकोपीट लिया है और इसमें वर्मी कंपोस्ट लिया है, थोड़ी सी फंगिसाइड भी मैंने डाल दी है और इसमें ताकि ये मिट्टी बहुत अच्छी रिच हो जाए और बहुत ही वेल ड्रेन हो। इसके अलावा भी मैंने देखिए हाँ मैं अभी भी इसमें वर्मी कंपोस्ट थोड़ा सा डाल दे रही हूँ, क्योंकि मिट्टी बनाए हुए मुझे दस से पंद्रह दिन हो गए हैं, तो मैं आप, आप लोगों को दिखलाने के लिए थोड़ा सा इसमें वर्मी कंपोस्ट भी डाल रही हूँ। अब देखिए जो ये जो मेरा पौधा है ये काफ़ी मतलब हेल्दी पौधा है, ये मेरा पुराना पौधा है, तो इसकी मिट्टी भी एक साल पुरानी हो गई है, तो उसमें भी मैं कुछ फर्टिलाइज़र डालूंगी। और यहाँ देखिए भर भर करके दो मुट्ठी मैंने वर्मी कंपोस्ट डाल दिया है, क्योंकि मिट्टी में जितना अच्छा मतलब मिट्टी न्यूट्रिएंट रिच होगी उतनी अच्छी हमारी फ्रूटिंग होगी। और हम फ्रूट का प्लांट लगा रहे हैं तो अच्छी फ्रूटिंग के लिए ही, तो इसलिए हमें थोड़ा सा इसमें वर्मी कंपोस्ट या आपके पास काउडंग कंपोस्ट है तो आप वो डाल सकते हैं। तो ये दोनों मिला करके डाल करके मिट्टी को मैंने अच्छे तरह से बराबर कर दिया है, बिल्कुल पोरस मिट्टी बनी है। अब यहाँ से ये पुराने प्लांट से रनर को मैं हटाऊंगी और एक प्लांट पे जो मेरे दस इंच के हैं, देखिए दोस्तों थोड़ा सा मैंने इसमें फंगिसाइड डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें एप्सम सॉल्ट भी डाला, जो कि इसमें कि मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होती है। तो और साथ साथ मैंने इस पुराने प्लांट में भी डाल दिया है, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, अभी भी बारिश हो रही है, तो पौधा हमारा ख़राब ना हो जाए, फंगस ना लग जाए, इसलिए आप भी यदि आपके पास पौधा हो तो उसमें आप फंगिसाइड ज़रूर डाल दीजिए, साफ फंगिसाइड, थोड़ा सा मैग्नीशियम डाल दीजिए और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट, क्योंकि हमें पुरानी मिट्टी को भी रिवाइव करना है, रिचार्ज करना है, ताकि दोबारा से वो फ्रूटिंग के लिए तैयार हो सके। तो पुराने जो आपके पास प्लांटर हैं, मिट्टी है, उसमें भी पुराने प्लांट में भी आप ये न्यूट्रिएंट मिला करके उसको एक सार कर दीजिए ताकि पुराने प्लांट को फिर से नई न्यूट्रिएंट्स मिल जाए और वो अच्छी फ्रूटिंग कर सके। और जो नए हमारे प्लांटर हैं उसमें तो हमने ये सब बना ही दिया है और थोड़ा सा छोटा सा गड्ढा करके और वहाँ पर हमें इसे लगा देना है, क्योंकि ये बात ज़रूर ध्यान देखिएगा कि जो ये हमारे जो नए रनर्स निकले हैं उसमें भी छोटा सा क्राउन है। तो दोस्तों इसे टेक्निकली क्राउन कहा जाता है। तो ये मिट्टी में ना चला जाए क्योंकि मिट्टी में जाने पर ये गल सकते हैं और ज़्यादा मिट्टी आ जाएगी तो मतलब ये पौधा ख़राब हो जाएगा। तो हमें इसे मिट्टी से ऊपर रखना है थोड़ा सा ताकि ये गले नहीं। बहुत ही सावधानी से लगाना है। इसी तरह से जितने हमारे पास रनर हैं सभी को कट करके और दो तीन प्लांटर जहाँ भी आपके पास हों तो तैयार करके आप उसमें लगा दें, क्योंकि ये बेस्ट टाइम है लगाने का। अभी लगा देंगे तो देखिए ये कितना छोटा सा प्लांट है, है ना। तो इसे ग्रोथ करने में एक से डेढ़ महीने लगेंगे। अभी आप इसे रनर्स को रिपोर्ट कर देते हैं तो मतलब अभी सितंबर है तो अक्टूबर के एंड आते आते ये थोड़ा सा ग्रोथ लेगा और नवंबर एंड में जा कर के इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होगी, तो दिसंबर में इसकी फ्रूटिंग होगी। तो उसके लिए ज़रूरी है कि अभी आप जितने भी आपके बेबी प्लांट हैं, देखिए इसमें एक और दो निकला हुआ है, एक तो यहाँ पर जड़ के साथ निकला हुआ है और दूसरा रनर्स की जो डंडी है उसके बीच से भी एक पत्ती निकल रही है, तो उसे भी मैं मिट्टी में डाल दूंगी ताकि वहाँ से भी एक नया प्लांट तैयार हो सके। तो नवंबर एंड में जाकर के इनकी फ्लावरिंग होगी तो दिसंबर में फ्रूटिंग होगी, इसलिए अभी इसे लगा देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपके पास प्लांट है तो आप इनकी रिपोर्टिंग अभी कर दें, बहुत अच्छी मिट्टी बना दें, थोड़ा सा उसमें वर्मी कंपोस्ट डाल दें, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र होता है। यदि वर्मी कंपोस्ट आपके पास नहीं है और काउडंग कंपोस्ट आपको आपके पास अवेलेबल है तो आप उसमें भी लगा सकते हैं। यदि ये दोनों नहीं है और आपके पास लीफ कंपोस्ट है जो कि हम घर में बनाते हैं, या किचन वेस्ट कंपोस्ट है तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो रेशियो क्या होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मिट्टी होनी चाहिए और इसमें फोर्टी परसेंट आपको काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट या किचन वेस्ट कंपोस्ट डालना है। टेन परसेंट इसमें आपको डालना है कोकोपीट या रेत। तो ये मिला देने के बाद इनके जो मिट्टी है वो बहुत अच्छी मिट्टी बनेगी जिसमें ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करेंगे। और इस तरह से मैंने दो प्लांटर में लगा दिया है, एक प्लांट में तीन लगाया है, दूसरे प्लांट में मैंने दो, प्लांटर में मैंने दो लगा दिया है। थोड़ा सा और बड़ा होने पर मैं इसे शिफ्ट भी कर सकती हूँ। उसके बाद इसमें आपको पानी डाल देना है। फंगीसाइड आप पहले भी डाल सकते हैं, फंगीसाइड आप बाद में भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों अभी बहुत ही राइट टाइम है स्ट्रॉबेरी को रिपोर्ट करने का। तो आप भी इसे रिपोर्ट कर लें और दिसंबर आते आते आपको अच्छी अच्छी फ्रूटिंग मिलेगी। तो I hope video आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you, thank you for watching. ये देखिए प्लांटर आपका ऐसा ही हो जाएगा और इतनी ही अच्छी आपकी फ्रूटिंग होगी, इतना ही अच्छा आपका प्लांट जो है वो ग्रोथ करेगा।
ओके, मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.